हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग का प्रिपरेशन अच्छा से चल रहा होगा। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में देखने वाले eduteria Current affairs अर्धवार्षिक 2021 जो 1 जनवरी 2021 से 1 जुलाई 2021 तक जो इसमें कवर किया गया है, इसमें कुल 16 प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है, जिसमें 16 प्रैक्टिस सेट में हर सेट में 50 क्वेश्चन दिया हुआ है। कुल मिलाकर 800 क्वेश्चन का संग्रह इसमें किया गया है। तो जिसमें आज हम करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट नंबर ग्यारह। दस तक प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, आज करेंगे प्रैक्टिस सेट ग्यारह। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर ग्यारह का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर लीजिए और वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा और लास्ट में कमेंट कीजिएगा कि आपको इसमें कितना पचास में सही हुआ है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। पहला क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन 2021 की महिला विजेता कौन रही है? तो ये फ्रेंच ओपन 2021 की महिला विजेता यह रही है, तो यह बारबोरा क्रेजिकोवा रही है। इसका राइट आंसर होगा option number A, Barbora Krejcikova. दोस्तों जितने भी आपको ग्रैंड स्लैम हुआ है उन सभी का एक वीडियो बनाकर चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, तो वो वीडियो जाकर देख लीजिए, उसमें चारों ग्रैंड स्लैम के बारे में चर्चा किया हुआ है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारत का नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो यह भारत का नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है तो ये अनूप चंद्र पांडे को। इसका राइट आंसर होगा option number B, Anup Chandra Pandey. Question number तीन है, सड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस राज्य की फिल्म को पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया है? तो यह दिया गया अरुणाचल प्रदेश राज्य के फिल्म को। इसका राइट आंसर होगा option number D, Arunachal Pradesh. Question number चार है, बिहार के किस नदी पर डगमरा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? तो बिहार के यह जो कोसी नदी पर है, इस पे डगमरा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है। इसका राइट आंसर होगा option number A, Kosi. Question number पाँच है, हाल ही में चर्चित पुस्तक होम इन द वर्ल्ड के लेखक कौन है? तो यह जो चर्चित पुस्तक है जो होम इन द वर्ल्ड, इसका लेखक है प्रोफेसर अमर्त्य सेन। इसका राइट आंसर होगा option number B, professor Amartya Sen. Question number छः है, मई 2021 में किस अफ्रीकी देश ने इबोला वायरस के प्रकोप की समाप्ति की घोषणा की है? तो यह डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो ने की है। इसका राइट आंसर होगा option number A. Question number सात है, मैक्स 1407 क्या है? तो ये मैक्स 1400 यानी एम एस सी एस ये 1407 है, तो ये सोयाबीन की नई किस्म है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सोयाबीन की नई किस्म। क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में चर्चा में रहा दाहला बांध किस देश में स्थित है? तो यह चर्चा में जो है वर्तमान में दाहला बांध रहा है वह स्थित है तो यह अफगानिस्तान में। इसका राइट आंसर होगा option number D, Afghanistan.
क्वेश्चन नंबर नौ है, ग्यारह से बारह मई को वर्चुअल रूप से आयोजित पहली ब्रिक्स रोजगार कार्यक्रम समूह यानी ईडब्ल्यूजी की बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो यह अपना देश भारत ने की है। इसका राइट आंसर होगा option number A Bharat. Question number दस है, केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने एशिया के सबसे लंबे हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक का उद्घाटन किया है, वह कहाँ स्थित है? तो जो एशिया का सबसे लंबे high speed test test track का उद्घाटन किया है तो वह स्थित है इंदौर के मध्य इंदौर में, जो मध्य प्रदेश में स्थित है। इसका राइट आंसर होगा option number A Indore, Madhya Pradesh. Question number ग्यारह है, आठ मई को भारतीय नौसेना ने दक्षिण अरब सागर में किस देश के साथ पैसेज एक्सरसाइज किया है? तो ये भारतीय नौसेना ने दक्षिण अरब अरब सागर में ये इंडोनेशिया के सेना के साथ यह पैसेज एक्सरसाइज किया है। इसका राइट आंसर होगा option number A Indonesia. Question number बारह है, नौ मई 2021 को रघुनाथ महापात्रा का कोरोना से निधन हो गया है, उनका संबंध किससे है? कौन सा कथन उसके संबंध में सही है? तो इसमें ऑप्शन नंबर ए में दिया है कि वे एक प्रसिद्ध मूर्तिकार थे। ऑप्शन नंबर बी में दिया है 2013 में उन्हें पद्म विभूषण से सम्मान दिया गया था। और ऑप्शन नंबर सी में दिया है उन्हें 2018 में राज्यसभा के लिए नामित किया गया था। और ऑप्शन डी में है उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, हाल ही में प्रारंभ की गई योजना पर्वत धारा योजना का संबंध किस राज्य से है? तो ये पर्वत धारा योजना का संबंध यह है तो हिमाचल प्रदेश राज्य से है। इसका राइट आंसर होगा option number A Himachal Pradesh. Question number चौदह है, फीफा अंडर सेवेंटीन महिला विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये फीफा अंडर सेवेंटीन महिला विश्व कप जो 2022 में होगा उसका आयोजन ये अपना देश भारत में किया जाएगा। इसका राइट आंसर होगा option number A Bharat. Question number पंद्रह है, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल भारतीय स्थल भेड़ाघाट लमेत घाट का संबंध किस राज्य से है? तो यह मध्य प्रदेश राज्य से है। इसका राइट आंसर होगा option number D Madhya Pradesh. Question number सोलह है, बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा बच्चों को मानसिक तनाव से दूर रखने के लिए किस पहल की शुरुआत की गई है? तो यह मानसिक तनाव से दूर रखने के लिए बच्चों के लिए यह संवेदना पहल की शुरुआत की गई। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी संवेदना। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सत्रह क्वेश्चन कहता है कि 22 मई 2021 को मनाए गए जैव विविधता दिवस का थीम क्या था? तो ये जो 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया गया इसका थीम था तो we are part of the solution. इसका right answer option number C हो जाएगा कि we are part of the solution. Question number 18 है, हाल ही में अंटार्कटिका महाद्वीप से अलग हुए दुनिया के सबसे बड़े हिमखंड को क्या नाम दिया गया है? तो यह जो अंटार्कटिका महाद्वीप से अलग दुनिया का सबसे बड़े हिमखंड का नाम दिया गया है तो यह नाम दिया है ए सेवेंटी सिक्स। इसका राइट आंसर होगा option number C. Question number 19 है, भारतीय मूल के किस महिला को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने व्हाइट हाउस भी वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया है? तो यह व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया है तो यह नीरा टंडन को नियुक्त किया है। इसका राइट आंसर होगा option number A Neera Tanden. Question number 20 है, हाल ही में किस प्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी को बास्केटबॉल हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है? तो ये बास्केटबॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है तो यह कोब ब्रायंट को किया गया है। इसका राइट आंसर होगा option number D Kobe Bryant. Question number 21 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, हाल ही में नासा ने 2023 तक चंद्रमा पर पहला मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की है। इस रोबोट के रोवर का क्या नाम है? तो जो नासा ने 2023 तक चंद्रमा पर जो मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की है उस रोबोट में रोवर का नाम है तो यह नाम है वाइपर। इसका राइट आंसर होगा option number C Viper. Question number 22 है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित सब सुपेस पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो यह लॉन्च किया गया है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सर्वोच्च न्यायालय। क्वेश्चन नंबर 23 है, हरे कृष्ण मेहताब द्वारा लिखित पुस्तक ओडिशा इतिहास का विमोचन किसने किया है? तो ये ओडिशा इतिहास का विमोचन किया है तो यह नरेंद्र मोदी ने किया। इसका राइट आंसर होगा option number A Narendra Modi. Question number 24 है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021 के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021 जारी किया गया उसमें ऑप्शन में देखना कौन सा गलत नहीं है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है कि यह विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया गया। ऑप्शन नंबर बी में है यानी दो में है कि प्रथम स्थान स्विट्जरलैंड की प्राप्त हुआ। ऑप्शन नंबर तीन में है कि भारत को 140वां स्थान प्राप्त हुआ। ऑप्शन नंबर चार में है 2020 में भारत का स्थान यह 108वां था। तो इसका राइट होगा right answer option number C हो जाएगा दो एवं चार, यानी कि दो में दिया हुआ है कि प्रथम स्थान स्विट्जरलैंड को प्राप्त हुआ, ये भी सही, ये गलत है। और ये चार में है कि 2020 में भारत का स्थान 108वां था, ये आपको गलत है।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 25 है, वित्तीय संस्थानों के लिए ज्वाला जलवायु परिवर्तन कानून बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो ये वित्तीय संस्थानों के लिए जो जलवायु परिवर्तन कानून बनाने वाला दुनिया का पहला देश बना है तो ये न्यूजीलैंड बना है। इसका राइट आंसर होगा option number A New Zealand. Question number 26 है, निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्री द्वारा सार्थक योजना की शुरुआत की गई है? तो यह सार्थक योजना की शुरुआत की गई है तो यह रमेश पोखरियाल द्वारा किया गया। इसका राइट आंसर होगा option number A Ramesh Pokhriyal. 27 number question है, हाल ही में गुजरात के किस व्यक्ति ने सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन आंदोलन की शुरुआत की है? तो वह गुजरात के व्यक्ति हैं जिसने सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन आंदोलन की शुरुआत की है तो वह विरल देसाई ने की है। इसका राइट आंसर होगा option number D Viral Desai. Question number 28 है, नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है तो यह रुमाना सी सहगल को किया गया है। इसका राइट आंसर होगा option number A Rumana C Sehgal. Question number 29 है, प्रत्येक वर्ष मलेरिया दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो यह प्रत्येक वर्ष मलेरिया दिवस यह मनाया जाता है तो 25 अप्रैल को मनाया जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 25 अप्रैल। क्वेश्चन नंबर 30 है, हाल ही में खगोलविदों द्वारा ब्रह्मांड में खोजे गए सबसे छोटे ब्लैक होल का क्या नाम रखा गया है? तो यह जो खगोलविदों द्वारा ब्रह्मांड में खोजा गया सबसे छोटा ब्लैक होल उसका नाम रखा गया है यूनिकॉर्न। इसका राइट आंसर होगा option number C unicorn. Question number 31 है, भारत में टीका उत्सव 2021 का आयोजन कब से कब तक किया गया है? तो ये भारत में टीका उत्सव 2021 का आयोजन यह किया गया है 11 अप्रैल से 14 अप्रैल 2021 तक। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 11 से 14 अप्रैल। क्वेश्चन नंबर 32 है, हाल ही में किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देश के पचहत्तर पचहत्तर सौवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो यह मेघालय में किया गया। इसका राइट आंसर होगा option number D Meghalaya. Question number 33 है, हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा रेडियो कार्यक्रम आवाम की आबाद की शुरुआत की गई है? तो यह रेडियो कार्यक्रम आवाम की बात की शुरुआत की गई है तो यह की गई है जम्मू कश्मीर राज्य द्वारा। इसका राइट आंसर होगा option number C Jammu Kashmir. Question number 34 है, हाल ही में किस राज्य के आदिवासी समुदाय द्वारा सिगमो उत्सव का आयोजन किया गया? तो यह सिगमो उत्सव का जो आयोजन किया गया ये आदिवासी समुदाय द्वारा किया गया है। तो ये किस राज्य राज्य के आदिवासी समुदाय द्वारा किया गया है? तो यह गोवा के आदिवासी समुदाय द्वारा। इसका राइट आंसर होगा option number C Goa. Question number 35 है, हाल ही में I B S A के महिला फोरम की बैठक वर्चुअली आयोजित की गई है, जिसकी अध्यक्षता किस देश ने की है? तो यह जो I B S A I B S A के महिला फोरम की बैठक की वर्चुअली आयोजित की गई है, इसकी अध्यक्षता की है तो यह भारत ने की है। इसका राइट आंसर होगा option number A Bharat. Question number छत्तीस है, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र मोदी सॉरी केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने सरस आजीविका मेला 2021 का उद्घाटन कहाँ किया है? तो यह जो केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर है जो सरस आजीविका मेला 2021 का उद्घाटन किया है तो यह ग्रेटर नोएडा में किया है। इसका राइट आंसर होगा option number C Greater Noida. Question number सैंतीस है, चौदह फरवरी को किस बंदरगाह पर अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल सागरिका का उद्घाटन किया गया है? तो यह सागरिका का उद्घाटन किया गया है तो यह कोची बंदरगाह पर। इसका राइट आंसर होगा option number A Kochi. Question number अड़तीस है, हाल ही में भारत के किस शहर में देश का पहला एंटी एम्प्यूटी क्लिनिक खोला गया है? तो यह खोला गया है चंडीगढ़ में। इसका राइट आंसर होगा option number D Chandigarh. Question number उनचालीस है, F I A F award 2021 से किस बॉलीवुड अभिनेता का सम्मानित किया गया है? तो यह F I A F award 2021 से सम्मानित किया गया है तो अमिताभ बच्चन को। इसका राइट आंसर होगा option number B Amitabh Bachchan. Question number चालीस है, किस भारतीय संगीतकार को अलर्ट बीइंग आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह ए आर रहमान को किया गया है। इसका राइट आंसर होगा option number A A R Rahman. Question number इकतालीस है, जनवरी 2021 में किस राज्य में भारत के सबसे लंबे सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन किया गया है? तो यह भारत के सबसे लंबे सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन किया गया है तो वह यह राज्य है मेघालय में। इसका राइट आंसर होगा option number C Meghalaya. Question number बयालीस है, सैन्य ताकत के आधार पर जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये सैन्य ताकत के आधार पर जो जारी ग्लोबल फायर इंडेक्स में भारत का स्थान प्राप्त हुआ है तो ये चौथा हुआ है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चौथा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, टोक्यो ओलंपिक के संचालन समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये टोक्यो ओलंपिक के संचालन समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है तो यह सिको हारिमोतो को हा, हाशिमोतो को। इसका राइट आंसर होगा option number C Seiko Hashimoto. Question number चौवालीस है, निम्नलिखित में से किसे नॉस्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नॉस्कॉम की पहली महिला जो चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है तो वह रेखा मेनन को। इसका राइट आंसर होगा option number B Rekha Menon. Question number 45 है, मार्च 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किस यात्री ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है? तो जो मार्च 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने यह मिताली एक्सप्रेस को यह हरी झंडी दिखाया है। इसका राइट आंसर होगा option number C Mitali express. Question number 46 है, वर्ष 2023 में किस देश में विश्व मुक्केबाजी प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी? तो ये 2023 में जो विश्व मुक्केबाजी प्रतियोगिता होगा तो वह देश है उज्बेकिस्तान। इसका राइट आंसर होगा option number B Uzbekistan. Question number 47 है, हाल ही में किस अफ्रीकी देश को डब्ल्यू एच ओ ने ट्रेकोमा मुक्त घोषित किया है? तो यह ट्रेकोमा मुक्त घोषित जो डब्ल्यू एच ओ ने किया है तो वह अफ्रीकी देश है, तो ये गाम्बिया। इसका राइट आंसर होगा option number D Gambia. Question number 48 है, किस राज्य में सर्वाधिक एफ डी आई आकर्षित किया गया है? तो यह एफ डी आई आकर्षित किया गया है तो वह राज्य है गुजरात। इसका राइट आंसर होगा option number B Gujarat. Question number 49 है, बजट 2021-22 में उज्ज्वला योजना के तहत कितने लाभार्थियों को और शामिल करने की बात की बात कही गई है? तो जो बजट 2021-22 में उज्ज्वला योजना के तहत यह 1 करोड़ लाभार्थियों को और शामिल करने की बात कही गई। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 1 करोड़। क्वेश्चन नंबर 50 है और आज इस सेट 11 नंबर का लास्ट क्वेश्चन है। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो यह महाराष्ट्र सरकार ने जो ये गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदल दिया है तो यह बाला साहेब ठाकरे के नाम पर रखा है। इसका राइट आंसर होगा option number C Bala Saheb Thackeray. तो दोस्तों ये था Eduteria Current Affairs जो अर्धवार्षिक Current affairs जो 2021 का है, उसमें जो 16 प्रैक्टिस सेट दिया है उसमें से 11 प्रैक्टिस सेट पूरा कर लिए, जो आज ये 11 प्रैक्टिस सेट किए 11वां नंबर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, इसमें कितना आपको 50 में सही हुआ है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अच्छा वीडियो लगा है तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं पहली बार आप देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों आपको इसी तरह का वीडियो Current affairs से संबंधित मिलता रहेगा। और दोस्तों एक बार और बता दूं कि इस चैनल पर आपको जो Ntpc C B T one का एग्जाम हुआ था जिसमें 100 क्वेश्चन पूछा गया था। मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस, आर्ट सेशन यानी सभी से पूछा गया था, जिसमें मैथ रीजनिंग छोड़कर बाकी जो सेक्टर से 40 क्वेश्चन पूछा गया उस क्वेश्चन का डिस्कशन कराया जाता है शिफ्ट बाय शिफ्ट। वो भी आप नहीं देखते तो वो भी देख लीजिएगा। अदरवाइज आप किसी भी एग्जाम का तैयारी करते हैं सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, और ख़ास करके Group d और Ntpc C B T two के लिए वो तो 110% ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों ये किसी भी आप वन डे एग्जाम की तैयारी करें सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। और आप Daily Current Affairs अगर नहीं देखते हैं तो इस चैनल पर आपको डेली का Current affairs भी अपलोड किया जाता है डे बाय डे का, तो वो भी आप देखिए, आपको Current affairs में बहुत ही इम्प्रूव देखने को मिलेगा और आपको एग्जाम में बहुत ही अच्छा खासा आपको फीलिंग आएगा कि Current affairs से सभी सवाल हमको बनता जा रहा है। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को प्रेस करके ऑल का भी बटन प्रेस कर लीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में इसी तरह के वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।